नमस्कार, मैं अनूप यादव एक बार फिर से आपका SOS नेचुरल के वीडियो में हार्दिक स्वागत करता हूँ। पिछले कुछ वक्त से मैं आपके साथ कुछ जानकारियाँ साझा कर रहा हूँ। उम्मीद है कि उन जानकारियों से आपको कुछ फ़ायदा हुआ होगा, आपके जीवन में कुछ महत्वपूर्ण सकारात्मक बदलाव आए होंगे। आज भी उसी श्रृंखला में मैं आपके साथ एक और महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने वाला हूँ और यह जानकारी है तक्रासव के बारे में। तक्रासव यानी एक आयुर्वेदिक appetizer. Appetizer शब्द हम इस्तेमाल करते हैं जो हमारी भूख बढ़ाने वाली पेय पदार्थ हैं उनके लिए। इस विषय पर बोलने के लिए मुझे एक मेरे परम मित्र हैं, उन्होंने प्रेरित किया। वो हमारा बनाया हुआ तक्रासव कुछ समय से इस्तेमाल कर रहे हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि यह एक अद्भुत पेय पदार्थ है और इसकी जानकारी अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचनी चाहिए। तो आज का जो ये वीडियो शूट किया जा रहा है या जो ये इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, इसका बहुत कुछ श्रेय मेरे उन परम मित्र को जाता है। तक्रासव की अगर हम बात करें तो तक्रासव का शाब्दिक अर्थ है तक्रम का रस। तक्रम यानी छाछ। छाछ को संस्कृत में तक्रम बोला जाता है और आसु माने रस। तक्रासव यानी छाछ का रस। अगर मैं आपको बात करूं तो ये वो तक्रासव है जिसकी हम बात कर रहे हैं। आ, पिछले कुछ समय से हम इसे बना रहे हैं और अपने कुछ जो कस्टमर्स हैं उनको ये उपलब्ध करवा रहे हैं और अधिकतर लोगों के इसके बारे में बहुत ही सकारात्मक विचार और फीडबैक्स हमें मिले हैं। तक्रासव का वर्णन आयुर्वेद में बहुत पुराना है। महर्षि वाग्भट जी ने तक्रासव का बहुत ही सुंदर उल्लेख अपने शोधों में किया है। तक्रासव क्यों महत्वपूर्ण है, खासकर आज के वक्त जब हम कोविड 19 और कोरोना जैसी महामारी से जंग लड़ रहे हैं।
देखिए, जो आज का परिवेश है और जो हमारा खान पान रहन सहन और जो हमारी लाइफस्टाइल है, उसमें हम बहुत सी मिलावटी चीज़ें, तामसिक चीज़ें या उदर की अग्नि बढ़ाने वाली चीज़ों का सेवन करते हैं। इसमें आ, हमारे घर के अंदर भी बहुत से मसाले और बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनका हम इस्तेमाल करते हैं जिससे हमें उदर जनित बीमारियां होती हैं। आज मनुष्य को जितनी भी बीमारियां हैं उनमें से सत्तर प्रतिशत बीमारियों का कारण उदर जनित होता है। उदर में हमारे अम्ल होता है, एसिड जिसको बोलते हैं, और वो एसिडिक जूसेस जब अनबैलेंस होते हैं तो हमें पेट से संबंधित, आंत या लीवर से संबंधित परेशानियां होती हैं। तक्रासव का रोल इसमें बहुत महत्वपूर्ण है। तक्रासव जो छाछ से, देसी गाय की छाछ से बना हुआ पदार्थ है, वो आपके उदर के pH लेवल को बैलेंस करता है, क्योंकि तक्रम छाछ क्षारीय होती है और हमारी बॉडी में उदर में अम्ल होता है। तो एसिडिक और एल्कलाइन का जो बैलेंस है वो हमारे शरीर की बीमार होने की जो गति है उसको तय करता है। अगर यह लेवल बहुत ऊपर या बहुत नीचे हुआ तो हम निश्चित तौर पर बीमार पड़ेंगे। तो जो हमारे उदर में एक नेचुरल एसिड है उसे हमें एक एल्कलाइन से बैलेंस करना है ताकि हमारे बॉडी का pH लेवल बैलेंस रहे और हम स्वस्थ रहें। तक्रासव को बनाने में 100 प्रतिशत प्राकृतिक अवयवों का ही इस्तेमाल किया जाता है और ये जो प्राकृतिक अवयव हैं ये हम रोज़ाना अपने रसोई घर में इस्तेमाल करते हैं, जैसे हल्दी, राई, काला या सेंधा नमक। इन्हीं सब अवयवों से मिलकर तक्रासव बनता है। इसमें किसी भी तरह के आर्टिफिशियल फ्लेवर या प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल नहीं किया जाता। आपने बहुत से विदेशी कंपनियों के विज्ञापन देखे होंगे, बहुत से appetizer मार्केट में उपलब्ध हैं, लेकिन उन सभी appetizer में अगर आप गौर से उनके इंग्रेडिएंट्स को पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि उनमें प्रिजर्वेटिव्स, केमिकल्स या आर्टिफिशियल फ्लेवर्स का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो मेरी आपसे विनती है कि भूल कर भी आप इन एपेटाइजर्स का इस्तेमाल अपने और अपने परिवार के लिए ना करें।
अब तक्रासव को लेने की विधि के बारे में अगर हम बात करें तो ये आप दो तरीके से ले सकते हैं। एक, खाना खाने से पहले और दूसरा, खाना खाने के बाद। अगर आपको भूख कम लगती है या नहीं लगती है तो आपको इसे खाना खाने के आधा घंटा या 45 मिनट पहले लेना चाहिए। अब भूख नहीं लगने के मुख्य कारणों में से एक आपके लीवर का पूरी तरह से फंक्शन नहीं कर पाना होता है। जब लीवर में एंजाइम डेवलप्स नहीं होते तो आपके खाने की जो पाचन क्रिया है वो प्रभावित होती है और आप अपच के शिकार होते हैं। तो अगर आपको भूख नहीं लगती है तो आप इसे खाना खाने के आधा घंटा या 45 मिनट पहले लें। और अगर आपको कुछ पेट से संबंधित, आंत या लीवर से संबंधित कुछ बीमारियां हैं तो आप इसे खाना खाने के करीब 40 या 45 मिनट बाद लें। लेने का तरीका दोनों ही सूरतों में एक जैसा ही है। आप 45 से 50 एमएल के आसपास तक्रासव को करीब इतने ही या इससे थोड़े से ज़्यादा गुनगुने पानी में मिला लें और आप उसे ले सकते हैं। तक्रासव को लेने के कम से कम 15 से 20 मिनट बाद या पहले आप कुछ ना खाएं। आप इसे इस्तेमाल करें। कम से कम आपको 20 से 21 दिन इसको इस्तेमाल करना है, जिससे कि आपको उसके फ़ायदे या जो प्रभाव हैं उनके बारे में आपको पता चल पाए। इसे आप किसी गर्म जगह पर स्टोर करके ना रखें। कोशिश करें कि ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे रूम टेम्परेचर अवेलेबल हो। फ्रिज में भी अगर रखना चाहें आप इसे तो फ्रीज़र में ना रखकर आप इसे फ्रिज में रखें और उसे गुनगुने पानी में मिक्स कर लें। उम्मीद है तक्रासव के बारे में जो जानकारी मैंने आपको उपलब्ध करवाई है वो आपके और आपके परिवार के काम आएगी और आप उसे अपने जीवन में ज़रूर समाहित करेंगे। मैं एक चीज़ और आप लोगों के साथ साझा करना चाहता हूँ कि आप लोगों के सहयोग से ही हम अपने उद्देश्य में निर्बाध गति से आगे बढ़ रहे हैं। जो हमारा लक्ष्य है, भारतीय देशी गाय और आयुर्वेद के सिद्धांतों को भारत और दुनिया के कोने-कोने तक पहुंचाने का, हम उस उद्देश्य में सफलतापूर्वक आपके सहयोग से आगे बढ़ रहे हैं। बस इसी तरह हम पर अपना विश्वास बनाए रखिएगा। आगे भी कुछ इन्हीं विषयों से संबंधित जानकारियाँ आपके साथ हम साझा करते रहेंगे। जय भारत, जय हिंद।